दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि इन दोनों मशीन में से आपको कौन सा मशीन खरीदना चाहिए, KIJ113 या फिर kij123। वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा, नहीं तो आपको समझ में नहीं आने वाला है। दोनों मशीन में सिमिलर क्या है और दोनों मशीन में डिफरेंट क्या है, ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो मैं आपको सबसे पहले ये बता देना चाहता हूं कि दोनों मशीन के साथ आपको क्या-क्या मिलता है। तो आप सबसे पहले यहाँ पर देखिए, ये जो आप देख रहे हैं ये है रील कवर। तो ये रील कवर आपको इस मशीन के साथ यानी कि KIJ113 के साथ आपको मिलता है। और यहाँ पर देखिए ये भी है रील कवर, तो ये जो है आपको kij123 के साथ भी आपको मिल जाता है, यानी कि दोनों मशीन के साथ आपको रील कवर मिल जाता है। अब आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो आप ये देख रहे हैं ये चार डाई है, ये वाला ये मास्टर डाई है। और आप यहाँ पर देखिए ये बारह डाई है जो मल्टी डाई है। तो इसमें से मास्टर डाई हो या फिर मल्टी डाई हो, कोई एक डाई आपको kij113 में चुनने को मिलेगा। तो दोनों में से कोई आप एक डाई चुन सकते हैं। और kij123 में भी आपको मल्टी डाई या मास्टर डाई में से कोई एक डाई चुनने का ऑप्शन मिलेगा। तो ये भी आपको दोनों मशीन के साथ मिल जाता है। अब मैं आपको बताता हूं कि दोनों मशीन में सिमिलर क्या है और डिफरेंट क्या है। अब आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए ये है वायर कीप और ये है लेमदा पत्ती। तो जो यहाँ पर वायर कीप और लेमदा पत्ती लगा हुआ है, सेम यही वायर कीप देखिए यहाँ पर लगा हुआ है और लेमदा पत्ती यहाँ पर लगा हुआ है। तो दोनों में कोई अंतर नहीं है, जो यहाँ पर लगा हुआ है वही यहाँ पर लगा हुआ है। अब आप यहाँ पर जो ये हैंडल देख रहे हैं, इस हैंडल में और इस हैंडल में कोई अंतर नहीं है, दोनों ही बिल्कुल एक जैसा है। अब आप यहाँ पर देखिए, ये जो आप देख रहे हैं ये वाला और ये वाला जो आप देख रहे हैं, ये पूरा एकदम बिल्कुल जो ये वाला है यही वाला देखिए सेम यहाँ पर ये वाला इसमें भी लगा हुआ है। दोनों ही बिल्कुल एक जैसा है, दोनों में कोई अंतर नहीं आपको देखने को मिलेगा। अब आप यहाँ पर देखिए, ये जो पूरा का पूरा ये फ्रेम जो है, ये फ्रेम देखिए यहाँ पर दो बोल्ट पे टाइट किया गया है इस जगह पर। तो जो यहाँ पर ये फ्रेम लगा हुआ है, ये पूरा का पूरा फ्रेम, यही फ्रेम देखिए यहाँ पर लगा हुआ है, सेम वही लगा हुआ है। लेकिन इसमें क्या है कि देखिए इसे जो है ना यहाँ पर दो लोहे के पाइप में देखिए यहाँ पर ये वाला पाइप है लोहा का और यहाँ पर लोहा का पाइप है, इस पे इस फ्रेम को टाइट किया गया है, बस यही अंतर है, बाकी फ्रेम बिल्कुल सेम है।
अब आप यहाँ पर जो ये देख रहे हैं, ये यहाँ पर जो ये पूरा का पूरा यहाँ पर ये वाला लगा हुआ है, यहाँ से लेकर के आप इधर ये सब देख लीजिए, ये जो यहाँ पर लगा हुआ सेम यही वाला देखिए इसमें भी लगा हुआ है। दोनों बिल्कुल एक जैसा है, दोनों में कोई अंतर आपको देखने को नहीं मिलेगा। अब आप यहाँ पर देखिए, ये जो सरिया है ये आप देखिए चकोर टाइप में ये सरिया है इस तरह का। देखिए ये दूसरा सरिया भी चकोर टाइप का है और ये भी आपको चकोर टाइप में देखने को मिलेगा। लेकिन KIJ113 में देखिए ये गोल टाइप का सरिया आपको देखने को मिलेगा। देखिए ये गोल टाइप का सरिया है, इसका देखिए इधर वाला भी सरिया जो है ये गोल टाइप का है और ये भी गोल टाइप का है। तो ये गोल टाइप का हो या चकोर टाइप का हो, आपको वाइंडिंग करने में किसी में प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। दोनों ही बिल्कुल एक जैसा ही वाइंडिंग आपको करके देगा। अब आप यहाँ पर देखिए, ये है स्टॉप का बटन, ये है रिवर्स का बटन और ये है फॉरवर्ड का बटन। तो ये तीनों बटन देखिए यहाँ ऊपर में लगा हुआ है, जबकि KIJ123 में देखिए यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा फॉरवर्ड का बटन, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा नीचे में रिवर्स का बटन और आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा स्टॉप का बटन। तो आपको दोनों मशीन में ही ये तीनों बटन देखने को मिल जाएगा। अब आप यहाँ पर देखिए, इस मशीन के साथ ऑन ऑफ स्विच यहाँ पर देखिए इस तरह का मिल जाता है, जबकि इस मशीन के साथ कोई भी ऑन ऑफ स्विच नहीं मिलता है। इस मशीन में आपको इस तरह का छोटा वाला डिजिटल वोल्ट मीटर देखने को मिलेगा और इस तरह का तीन इंडिकेटर लाइट देखने को मिलेगा, जबकि इसमें किसी तरह का वोल्ट मीटर और कोई भी उस तरह का इंडिकेटर लाइट देखने को नहीं मिलेगा। इस मशीन में आपको पाँच डिजिट वाला डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप ऊपर में देखें ये पाँच डिजिट है और आप नीचे में भी देखिए पाँच डिजिट है, जबकि इस मशीन में आपको चार डिजिट वाला डिस्प्ले देखने को मिलेगा। देखिए चार डिजिट यहाँ भी है, चार डिजिट यहाँ भी है, तो इससे आपको कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। अब आप इसमें देखिए फॉरवर्ड के लिए ये बटन है, रिवर्स के लिए ये बटन है और स्टॉप के लिए बटन। तो इसमें ये तीन बटन इस तरह का दिया हुआ है, जबकि आपको दिखाता हूँ इस मशीन में फॉरवर्ड रिवर्स स्टॉप का बटन इस तरह का दिया हुआ है। अब आप यहाँ पर देखिए, इस मशीन में आप देख सकते हैं यहाँ पर इतना लंबा पाइप निकला हुआ है इस तरह का, जबकि इस मशीन में यहाँ पर कोई पाइप नहीं निकला हुआ, यहीं से वायर अंदर के तरफ चला जाता है। तो ये भी अंतर है दोनों मशीन में, इसमें यहाँ पर पाइप जो है कि नहीं निकला हुआ है और इस मशीन में यहाँ पर ये पाइप निकला हुआ है।
अब आप यहाँ पर देखिए, ये जो kisan engineering यहाँ पर लिखा हुआ है, इसके अंदर ग्रीन लाइट लगा हुआ है, जिसके कारण यहाँ पर ये ग्रीन ग्रीन दिख रहा है। और इस मशीन में जो यहाँ पर kisan engineering और ये सब लिखा हुआ है, ये लेजर लाइट से प्रिंट किया गया है। अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ इस पर ध्यान जरूर दीजिएगा। इस मशीन में क्या है कि जो मोटर लगा हुआ है ना, यहाँ देखिए ऊपर में इस जगह पर इसके अंदर में लगा हुआ है, ये ऊपर में इसका मोटर लगा हुआ है, इस जगह पर मोटर लगा हुआ है। और इसमें जो है क्या है कि मोटर यहाँ पर नहीं लगा हुआ, मोटर जो लगा हुआ है इसके अंदर नीचे में लगा हुआ है। जो इसमें मोटर लगा हुआ है ये मोटर बेल्ट सिस्टम पे काम करता है। तो इस मशीन में नीचे मोटर लगा हुआ है और इस मशीन में ऊपर मोटर लगा हुआ है। तो इसके वजह से इसमें जब नीचे मोटर लगा हुआ है तो नीचे में कहीं भी जगह नहीं बचता है, पूरा का पूरा जगह ये घेर लेता है, जिसके कारण क्या होता है इसमें आपको लोकर देखने को नहीं मिलेगा। और ये जो KIJ113 है इसमें क्या है, मोटर ऊपर लगा हुआ है, जिसके कारण नीचे में काफ़ी जगह बच जाता है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ लोकर खोल करके, देखिए इतना सारा जगह आपको मिल जाता है। ये इतना चौड़ाई आपको मिल जाएगा यहाँ से यहाँ तक, और लंबाई देखिए पीछे जहाँ तक है वहाँ तक आपको ये जगह मिल जाता है। तो ये आपको काफ़ी बेनिफिट हो जाता है। ये मुझे काफ़ी पसंद आया कि इसमें लोकर दिया हुआ है, तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा। अब आप इस मशीन में देखिए, इस मशीन में आपको यहाँ पर इस तरह का फिक्स टाइप का लेग देखने को मिलेगा। इस तरह का जो लेग है चारों तरफ से आपको इस तरह का फिक्स टाइप का लेग देखने को मिलेगा। जबकि इसमें यहाँ पर आप देखिए ये येलो टाइप का प्लास्टिक वाला लेग आपको इसमें मिलता है लगाने के लिए अलग से। तो इस तरह का आपको चार लेग इसमें लगाना पड़ता है, वो आपको इस मशीन के साथ ही मिल जाता है। तो ये थोड़ा सा ऊंचा हो जाता है, देखने में थोड़ा सा सुंदर लगता है। अब मैं दोनों मशीन को एक साथ चलाकर दिखाता हूं, यानी कि दोनों मशीन को एक साथ घुमाकर आपको दिखा देता हूं कि कौन सा मशीन का स्पीड अधिक है। अब आप यहां पर देखिए, मैंने साढ़े तीन सौ टर्न का सेटिंग यहां पर कर दिया हूं इस मशीन में, और इस मशीन में भी साढ़े तीन सौ टर्न का सेटिंग कर दिया हूं। अब चलिए दोनों मशीन को एक साथ चलाकर आपको दिखाता हूं कि कौन सा मशीन ज़्यादा स्पीड घूमता है, यानी कि कौन सा मशीन है कि जो जल्दी वाइंडिंग कर देगा।
एक, दो, तीन। तो देखिए ये अभी रिवर्स में घूम रहा है, ये साढ़े तीन सौ काउंट करेगा और ये रुक जाएगा। तो आप देखते रहिए और आप बताइए कि कौन सा winding machine पहले रुका। देखते रहिए, देखते रहिए, देखते रहिए, देखिए रुक गया। कौन सा रुका आपको तो पता चल ही गया, ठीक है। अब इसे थोड़ा सा पूरी तरह से रुकने देते हैं, उसके बाद मैं आपको फॉरवर्ड की तरफ भी घुमाकर दिखा ही देता हूं ताकि फॉरवर्ड में पता चले कि कौन सा जीतता है। तो जैनित चलो शुरू हो जाओ, एक दो तीन। तो देखिए ये अब फॉरवर्ड की तरफ घूम रहा है और देखते हैं इस बार कौन जीतता है। तो देखिए देखिए ये कौन जीत रहा है भाई। तो देखिए इसमें भी जो है कि KIJ123 ही जीता है और ये बिल्कुल सही काउंट किया है। देखिए साढ़े तीन सौ का काउंट यहाँ पर किया है और ये भी KIJ113 भी बिल्कुल सही काउंट किया है। देखिए साढ़े तीन सौ का काउंट ये भी बिल्कुल सही किया है। तो दोनों मशीन में एक टर्न भी आगे पीछे नहीं हुआ है, ये अच्छी बात है। अब चलिए इन दोनों मशीन का वज़न का बात कर लेते हैं कि किसका वज़न कितना है। तो ये जो KIJ123 है इसका वज़न लगभग 55 केजी है और ये जो मशीन है KIJ113 इसका वज़न लगभग 46 केजी है। अब बात कर लेते हैं इन दोनों मशीन का प्राइस क्या है। तो KIJ123 का जो कंपनी प्राइस है यानी कि फैक्ट्री प्राइस जो है वो पच्चीस हज़ार है और KIJ113 का जो कंपनी प्राइस है वो तेईस हज़ार है, यानी कि फैक्ट्री प्राइस तेईस हज़ार है। अगर आप इन दोनों मशीन में से कोई मशीन लेना चाहते हैं और आप होम डिलीवरी करवाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको अलग से यानी कि एक्स्ट्रा कुरियर चार्ज देना पड़ेगा। अब सवाल ये उठता है कि इन दोनों मशीन में कौन सा मशीन अच्छा है, कौन सा मशीन खरीदना चाहिए। तो मेरे हिसाब से अगर मैं आपको कहूँ तो दोनों ही मशीन जो है काफ़ी बेहतर क्वालिटी का है। दोनों ही मशीन, यानी कि मैं आपसे यही कहूँगा कि दोनों मशीन में आपको Ceiling Fan का कॉयल वाइंडिंग करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। आप दोनों मशीन में से कोई भी मशीन परचेज कर सकते हैं, कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगा। अब बात है कि इसके दाम में थोड़ा सा अंतर है और बाकी जो डिज़ाइन और आपका वज़न है ये सब में अंतर है, वो तो मैं आपको बता ही दिया हूँ। अब अपने हिसाब से आप दोनों में से जो मशीन पसंद आए उसे परचेज कर लीजिएगा, दोनों ही बेहतर क्वालिटी का मशीन है।